नमस्कार मैं राजकुमार, स्री ओरविंदो सोसाइटी से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ हम सिक्ष्या में सुन्य निवेश नवाचार कारिग्रम ZIIEI द्वारसंग कलित एक रोचक नवाचार के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे इस वीडियो में मैं आपको मानविय मुल्यों के अंतरगत अंडमान और निकोबाडीव समोह के नवाचारी सिक्षिकोद्वारा विक्सित एक रोचक नवाचार के बारे में विस्तार से बताने जा रहा हूँ जिसका स्वीर्शक है चात्र टोली आज के समाज में चात्रों के मन से ये जो मानविय मुल्यों के गिरते जा रहे हैं ये एक बहुत गंबीर समश्या बने गुई है नवाचारी सिक्षक ने अपने प्रयासों से अपने विद्याले के बच्चों में मानुय मुल्यों का विकास करने का एक सज़क प्रयास किया है उन्होंने बच्चों में टीम भावना, लीडर्शिप, सहानूबुती, समानूबुती जैसे गुणों का विकास करने के प्रयास किये हैं सबसे पहले उन्होंने बच्चों से प्रात्रा सभा में ऐसे बड़े नियमों के बारे में बात की जिसमें उन्होंने मानवियों मुल्यों का बच्चों को महत्व समझाया किस प्रकार से वो किसी की प्रतिसानुवती रख सकते हैं बड़े बुजुर्ग लोग, गाउं की जानवर इसके अलावा ज़रुत बंदों की सहायता करना एक टीम मेट के रूप में अपने कक्षा के साथियों की सहायता करना ऐसे कई सारे उधारनों के साथ उन्हें गुन समझाने के प्रियास किये उन्होंने कक्षा के छात्रों को कई अलग-अलग तोलियों में बाट दिया जैसे क्रातना सभा टोली, स्पोर्ट मतलब खेल टोली, उसके अलवा एक्जाम्स टोली और ऐसे कई अलग-अलग तोलियों को काम दिया गया कि आपको इससे सम्मंदित काम को ध्यान रखना है अब टोली में कई सारे छात्रों का समोह है, तो उनमें से उनका एक लीडर भी डिसाइड किया गया जैसे कोई भी चप्र अगर पढ़ाया जा रहा है, जिसमें स्वच्छता से सम्मंदित काम है तो उसका काम स्वच्छता टोली को दिया गया कि वो अपने विद्याले में, अपने आसपास के एरिया में, अपने क्लास के छात्रों को स्वच्छता से हाईजिं से सम्मंदित सारी जानकारी मोहिया करवाएगा उन्हें जागरुक करेगा, स्वच्छता के क्या-क्या फायदे हो सकते हैं, वो सारे प्रिरित करने काम उस टोली का रहेगा इसी प्रकार कोई competition हो रही है, तो कौन से कौन से बच्चे हिस्सा लेंगे, किस-किस खेल में हिस्सा लेना चाहिए, किस प्रकार से महनत करनी है ये सारी जानकारी स्वच्छ टोली के पास रहती है, सारे काम स्वच्छ टोली करवाते हैं इस प्रकार स्वच्छिता तोली भी है जो विद्याले के अंदर किस प्रकार से में स्वच्छिता को ध्यान रखना है स्वच्छ रहेंगे स्वस्थ रहेंगे तो हम अपने आपको बिमारियों से बचा सकते हैं और ये सारी बातों का ध्यान रखने के लिए काम इन पर्टिकुलर टोलियों को दिया गया। इसके माध्यम से बच्चों में जिम्मेदारी का एहसास हुआ। टीम में मिलकर काम करने की प्रेणा जगी। और विद्याले में उनकी निरंतरूप बस्तिती बढ़ी। यहाँ एक रोचगती विद्य है। इसके माध्यम से बच्चों में कई सारे नए गुण और मानुमेवल्यों का संचार किया जा सकता है। महिने के अंत में जिस टोली ने बहुत अच्छा काम किया। नवाचारी सिक्षक उन्हें प्रात्ना सभा में उसके लीडर को और उस टोली को सामने बुलाकर प्रुच सहित करते हैं। टोली को यह भी कहा गया। आप जिन में जो भी काम करते हैं उनको कौपी में नोट डाउन किया कीजिए। ताकि उसमें जांच की जा सके और यह जांचा जा सके कि आपके द्वारा कीएगे कार यह बहुत सही है। अत्वावन में और सुधारों की आविशकता है। यह एक रोचेगरती वीदी है। हम आशा करते हैं आपको यह पसंद आई होगी। आप भी से अपने विद्ध्याले में क्रियान विद्ध करेंगे। आप इस प्रकार के दिल्चस्पन वाचर आप तक लाते रहेंगे। आप से अनुरोध है। आप हमारी यूट्यूब चैनल ZIIII को सब्सक्राइब करें। यदि आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।